Hey guys, what's up? I hope you are all doing well. मेरा नाम Vivek Kumar है, मैं आप सभी का PSC Journey channel पे स्वागत करता हूँ। कैसे हैं सभी लोग? I hope आप लोगों की तैयारी बहुत अच्छे से हो रही होगी। अपकमिंग एग्जाम्स आप लोगों के आने वाले हैं, बहुत सारे, अ, pcs, upcoming State pcs के पेपर होने वाले हैं। UPSC का पेपर भी, अ, फॉर्म निकल चुका है। I hope आप लोगों ने उसका फॉर्म फिल कर दिया होगा। और ये वाला news जो है वो एक तरह से आपके मेंस आंसर राइटिंग को लेकर के प्रीलिम्स के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही, खास करके मेंस आंसर राइटिंग को लेकर के भी और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बहुत सारे पॉइंट्स आपको आंसर राइटिंग में लिखने के लिए यहाँ पे इस लेक्चर से आपको मिल जाते हैं। एक तरह से बहुत अच्छे से आप कवर करते हुए चलिएगा। जितने भी टॉपिक्स यहाँ पे कवर कराए जा रहे हैं वो सारे एच ओ टी एस है, हायर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स वाले टॉपिक्स है, तो जो कि एग्जाम में आने के चांसेस बहुत ज़्यादा है। और इसको इस तरह के जो news है इसका यूज़ आप किसी जि-, जिस भी रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे वहाँ पे उसको आंसर में लिख सकते हैं और अच्छे से उसको कवर अप कर सकते हैं। ठीक है, तो अच्छे से इसको कवर करते हुए चलिएगा। जितने भी news यहाँ पे कवर कराए जा रहे हैं नोट्स बनाते हुए चलिएगा, ताकि एक तरीके से आपका रिवीजन करने में आपके सामने बहुत सारे मटेरियल्स हो और इसके बियॉन्ड आपको कुछ भी पढ़ना ना पड़े। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। आज है 23 फरवरी 2024। आज का जो सबसे पहला news है आपके सामने ये रहा। यहाँ पे इसरो से रिलेटेड news है। बेसिकली आप लोगों ने गगनयान के बारे में सुना होगा, ये बेसिकली उसी को लेकर के तैयारी की जा रही है। यहाँ पे इसरो के द्वारा ह्यूमन रेटिंग को कंप्लीट कर लिया गया है, जो कि क्रियोजेनिक इंजन से रिलेटेड है। सी ई ट्वेंटी यहाँ पे, अ, एक क्रियोजेनिक इंजन पावर है, जो कि क्रियोजेनिक स्टेज जो होती है, human rated L V M launch vehicle जो कि गगनयान मिशन से के लिए तैयार किया गया है। लाइट मोटर व्हीकल 3 की बात यहाँ पे कही जा रही है। तो ह्यूमन रेटिंग की बात कही जा रही है। ह्यूमन रेटिंग क्या है? एक तरह का सिस्टम का रेटिंग है जो कि दर्शाता है कि हम ह्यूमन को आसानी से सेफली हम यहाँ से स्पेस तक ले जा सकते हैं और वापस ले आ सकते हैं। तो ये उसी की बात यहाँ पे कही जा रही है। ह्यूमन रेटिंग क्या है? तात्पर्य उस प्रणाली की रेटिंग से है, उस सिस्टम की रेटिंग से जो मनुष्यों को सुरक्षित रूप से ले जाने में कैपेबल हो, सक्षम हो, उसी से रिलेटेड है, ये ध्यान रख सकते हैं। फाइनल टेस्ट यहाँ पे किया गया है हायर ऑर्डर टेस्ट फैसिलिटी के द्वारा, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और ये इसरो प्रपल्सन कॉम्प्लेक्स के साथ जहाँ पे महेंद्रगिरी में, ताकि फ्लाइट कंडीशन जो है उसको सही तरीके से देखा जा सके, उसकी स्थितियों का अनुकरण करने के लिए अंतिम परीक्षण इसरो प्रपल्सन कॉम्प्लेक्स जो कि महेंद्रगिरी में ऊंचाई, उच्च ऊंचाई परीक्षण सुविधा में यहाँ पे किया गया है। सी ई ट्वेंटी क्या है? C E twenty cryogenic engine Gaganyaan mission के लिए मानव rated L V M three launch वाहन के क्रियोजेनिक चरण को शक्ति प्रदान करता है। तो उसी को लेकर के बात कही जा रही है कि लाइट मोटर व्हीकल 3 को यहाँ पे ये क्या करता है, सपोर्ट करता है और एक तरह से पावर प्रोवाइड करता है, ताकि हम सेफली इसके द्वारा सेफली, अ, ह्यूमन को यहाँ से स्पेस में ले जाया जा, जा सके। ठीक है, अब यहाँ पे human rated L V M three का मतलब क्या हो गया, क्योंकि यहाँ पे ह्यूमन रेटिंग का मतलब यूज़ हुआ है। ह्यूमन रेटिंग मतलब हो गया कि मानव को हम बहुत अच्छे तरीके से स्पेस में ले जा सके, उसमें किसी भी तरह का कोई भी दिक्कत ना आ पड़े। ये तीन स्टेज का व्हीकल आप देख सकते हैं, जिसमें सॉलिड स्टेज रहता है, लिक्विड स्टेज रहता है, क्रियोजेनिक स्टेज रहता है। ठीक है, इसका काम क्या होता है? इसका काम बेसिकली ऑर्बिटल मॉडल को 400 किलोमीटर की इच्छित निचली पृथ्वी कक्षा में लॉन्च करने में ये क्या होता है, सक्षम होता है। यानी इसको 400 किलोमीटर तक इसको लॉन्च करने की कैपेबिलिटी होती है, ताकि इसमें किसी भी तरह का कोई भी प्रॉब्लम्स ना देखने को मिले। ऑर्बिटल मॉडल की अगर हम लोग बात करें तो ये वह मॉडल होता है कि अर्थ के ऑर्बिट तक क्रू को ले जाने में और जो जो भी सर्विसेज की रिक्वायरमेंट होती है वो सारी सर्विसेज इसको ये प्रदान कर सके और ऑर्बिटल मॉडल की परिक्रमा कर सके, जिसमें क्रू मॉडल और एक सर्विस मॉड्यूल शामिल होगा। ठीक है, ऑर्बिटल मॉड्यूल में क्रू मॉडल और एक सर्विस मॉड्यूल शामिल होगा। क्रू मॉडल में क्या होगा, क्रू मॉडल जिसमें क्रू रहेंगे और सर्विस मॉडल में जो बेसिकली फैसिलिटीज जो है उनके लिए जो रेडी रहेगी। इस क्रू एस्केप सिस्टम शामिल है ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि किसी भी आपात स्थिति में क्रू मॉडल को सुरक्षित दूर पर ले जा सके। ऑब्वियस ही बात है, क्रू मॉडल में ही आपके आ, सारे क्रू मेंबर्स होंगे और किसी भी तरह से यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम्स ना आए, इसीलिए क्रू मॉडल को सेफली तरीके से इमरजेंसी, अगर कोई इमरजेंसी भी हो तो इसको दूर तक ले जाया जा सके क्रू एस्केप सिस्टम के माध्यम से। अच्छा बताइए, उस वेग का नाम बताइए जिसके थ्रू जिसके थ्रू किसी भी रॉकेट को पृथ्वी से स्पेस पे ले जाया जा सकता है। साइंटिफिक टर्म है, फिजिकल टर्म्स है, देखते कितने लोग बता पाते हैं। और वेलोसिटी की भी मैं बात करूँ, उस वेलोसिटी को क्या कहते हैं, ठीक है, मैंने फिल इन द ब्लैंक्स यहाँ दे दिया, और उस वेलोसिटी के बराबर कितना किलोमीटर होता है वो भी मुझे बता दीजिएगा। ठीक है, <clears throat> देखते कितने लोग बता पाते हैं। अब यहाँ पे ये सारी चीज़ें क्यों की जा रही है, गगनयान सुना होगा आप लोगों ने, इस मिशन को लेकर के की जा रही है। ये मानव, यहाँ पे पहला मानव का स्पेस फ्लाइट मिशन यहाँ पे आप देख सकते हैं। और इसका काम क्या है, इसमें इसमें देखिए, इसको बेसिकली 2021 में ही लॉन्च किया जाना था, लेकिन किसी कारणवश ये डिले हो रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन मेंबर यहाँ पे जाएंगे, ठीक है, तीन मेंबर इस जर्नी में रहेंगे। यहाँ पे इस जर्नी में तीन, इसका लक्ष्य क्या है, इसका लक्ष्य तीन सदस्यों के एक दल को तीन दिनों के लिए 400 किलोमीटर की निचली पृथ्वी कक्षा में लॉन्च करना है, ये यहाँ पे कहा जा रहा है। भारत अंतरिक्ष में क्या है, भारत अंतरिक्ष में अगर देखा जाए तो एक तरह से फोर्थ कंट्री आपको देखने को मिलेगा जो कि क्रू स्पेसक्राफ्ट यहाँ पे भेज रहा है स्पेस में। पहले तीन कंट्री कौन कौन से है, यूएसए हो गए, रसिया हो गए, चाइना हो गए। अब जिस फ्लाइट से, जिस रॉकेट से इसको भेजा जाएगा उसका स्ट्रक्चर आप इस तरह से देख सकते हैं।
सबसे आगे वाला पोर्शन होता है क्रू एस्केप सिस्टम, जिसमें क्रू आपके रहेंगे, तीनों तीन जो मेंबर हैं वो यहीं पे रहेंगे। फिर ऑर्बिटल इनसाइड यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये ऑर्बिट में मूव करने में हेल्प करेगा। क्रियोजेनिक स्टेज यहाँ पे आप देख सकते हैं, सी टू फाइव जी है यहाँ पे, ये लिक्विड स्टेट और ये सॉलिड स्टेट। ये वाला पोर्शन जो है ना, ये वाला पोर्शन इसको हेल्प करता है या गुरुत्वाकर्षण बल से ऊपर ले जाने में, यानी स्पेस में ले जाने में ये हेल्प करता है, ठीक है, ये ध्यान रख सकते हैं। और फिर ये लिक्विड स्टेज यहाँ पे आप देख सकते हैं, और ये आपका क्रियोजेनिक स्टेज। जैसे जैसे स्पेस जाते हैं, इसका काम बस है यहाँ से स्पेस तक ले जाना। जैसे ही स्पेस में गुरुत्वाकर्षण जहाँ पे ख़त्म हो जाता है, जब आप एक्सोस्फीयर में इन कर जाते हैं तो उस टाइम पे ये बॉडी से अलग हट करके एग्जैक्ट हो जाता है, बाकी फिर ये आपका पोर्शन अब वहाँ पे रहता है, ठीक है। तो ये पूरा स्ट्रक्चर है, देख सकते हैं। तो इसी को लेकर के यहाँ पे कंप्लीट कर दिया गया है। जो ह्यूमन रेटिंग है, यहाँ पे टेस्टिंग जो हो रही है वो सब कंप्लीट हो चुकी है क्रियोजेनिक इंजन का, और यहाँ पे अब पूरी तरह से रेडी, रेडी है गगनयान मिशन को लेकर। अगला जो यहाँ पे पॉलिटी से रिलेटेड ये news है, थोड़ा सा इसको ध्यान से समझिएगा, इंपॉर्टेंट है। यहाँ पे आप देख सकते हैं आर्टिकल 21 की बात कही जा रही है। आर्टिकल 21 कल ही पढ़ाया है, I hope आप लोगों ने इसको, इस वीडियो को देखा होगा। नहीं देखा है तो, अ, वीडियो के एंड में आपको, अ, आर्टिकल के एक प्लेलिस्ट आपको दिखेगी, उसको, उस पर क्लिक कीजिएगा। आर्टिकल 1 से लेकर के आर्टिकल 20 तक पूरा कंप्लीटेड है। आज 4 बजे, मैं आपको बता दूं, आर्टिकल की क्लास जो होती है वो आपकी 4 बजे होती है, तो 4 बजे डेफिनेटली ज़रूर देख लीजिएगा। आज जो आर्टिकल कवर किया जाएगा वो आर्टिकल 21 ए के बारे में है, तो इसको भी जा करके देख लीजिएगा 4 बजे वाली क्लास में। लोग इसको नोट्स बनाते हुए चले, रिवीजन करते हुए चले, ताकि एक तरह से हेल्प होता हुआ चलेगा रिवीजन करने में भी, पॉलिटी का भी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हम किसी भी बच्चे को अडॉप्ट कर रहे हैं तो वो एक फंडामेंटल राइट के अंदर में नहीं आता, वो आर्टिकल 21 के अंदर में नहीं आता। ये दिल्ली हाई कोर्ट के द्वारा यहाँ पे जजमेंट दिया गया। देख सकते हैं हाई कोर्ट के द्वारा कहा गया कि अगर आप किसी बच्चे को गोद ले रहे हैं या उसको वो बड़ा कर रहे हैं, ग्रो कर रहे हैं, तो वो आपका किसी भी तरीके से उच्च स्तर तक नहीं बढ़ाया जा सकता है। यानी ये उससे भावी दत्तक माता-पिता को अपनी पसंद की मांग करने का अधिकार मिल सके कि इसे गोद लेना है। लेकिन एससी ने दत्तक ग्रहण विनियम 2022 के विनियम 5-7 को बरकरार रखा है। इसमें खास करके बताया गया है कि ये जो एडॉप्शन की जो पॉलिसीज़ है वो आपकी एडॉप्शन रेगुलेशन 2022 के अंतर्गत आती है, रेगुलेशन 5-7 के अंतर्गत आती है। यहाँ पे पेरेंट्स के पास जो प्रोस्पेक्टिव एडॉप्टिव पेरेंट्स है, जो बेसिकली पेरेंट्स अडॉप्ट करते हैं चाइल्ड को, उनके पास खुद का चॉइस होता है कि वो किसको अडॉप्ट कर सकते हैं। लेकिन, अ, लेकिन ये सारी चीज़ें जो है, ये सारी चीज़ें आपकी रेगुलेशंस के अंदर आती है, जिसमें रेगुलेशन फाइव सेवन के अंतर्गत बताया गया है कि कपल जिनके दो या दो से ज़्यादा बायोलॉजिकल चिल्ड्रन है तो वो उनको कंसिडर किया जा, किया जाएगा स्पेशल नीड चिल्ड्रन के अंतर्गत, या फिर हार्ड टू प्लेस चिल्ड्रन जो जिनके बच्चे नहीं हो रहे हैं उनके लिए ये भी, ये रेगुलेशन फाइव सेवन के अंतर्गत ये वो उसके अंतर्गत आएगा, ना कि आपके राइट एंड आर्टिकल 21 के अंदर आएगा। जिनको बच्चों की ज़रूरत होती है, स्पेशल नीड्स होती है, यानी जिन, जिनके बच्चे नहीं हो रहे, तो स्पेशल नीड चिल्ड्रन में कौन-कौन से आएंगे? वैसे बच्चे जो कि किसी डिसेबिलिटी से ग्रसित हैं, है ना, और इसीलिए उनको rights of person with disabilities act 2016 के अंतर्गत यहाँ पे रखा जाएगा। ठीक है, तो देख सकते हैं स्पेशल नीड चिल्ड्रन का मतलब क्या हो गया। यहाँ पे देखिए स्पेशल नीड चिल्ड्रन जिसको ज़रूरत है किसी लोगों की, विशेष आवश्यकता वाले बच्चे का अर्थ का वह बच्चा है जो विकलांग व्यक्तियों के अधिकार अधिनियम 2016 में दिए गए किसी भी विकलांगता से पीड़ित है, वो उसको स्पेशल नीड्स की ज़रूरत है, इसीलिए उसको वो एडॉप्शन की अडॉप्ट किया जाता है। यहाँ पे हार्ड टू प्लेस की एक और बात कही जा रही है, यहाँ पे बच्चों वाले जोड़ों और केवल को केवल विशेष आवश्यकता वाले बच्चों और मुश्किल बच्चों, मुश्किल बच्चों हार्ड टू प्लेस चाइल्ड का मतलब ऐसे बच्चे हैं जिसे नियम के तहत उल्लेखित प्रक्रिया में गुजरने के बाद भी गोद नहीं दिया गया है। देख सकते हैं दो तरह के बच्चे इसमें आ रहे हैं, एक तो मुश्किल बच्चे वाले हो गए जिसका अर्थ है जो विकलांगता से पीड़ित है, वो बेसिकली 2016 अधिनियम विकलांगता के अधिकार पर है, और जो हार्ड टू प्लेस चाइल्ड है इसका मतलब ये हो गया कि नियम के तहत उल्लेखित प्रक्रिया से गुजरने के बाद भी गोद नहीं दिया गया जिनको, वो हार्ड टू प्लेस के अंतर्गत आते हैं। दो तरह का ये सारे विनियम फाइव सेवन के अंतर्गत आते हैं, रेगुलेशंस फाइव सेवन के अंतर्गत आते हैं। अब यही फाइव टू के बारे में कहा गया है कि वैसे पेरेंट्स जो बेसिकली मैरिटल स्टेटस से गुजर रहे हैं, जिनका कोई भी सन या डॉटर नहीं है, वो इस एडॉप्शन सब्जेक्ट एडॉप्शन को लेकर के गो थ्रू करते हैं, यानी जिनके बच्चे नहीं हैं वो रेगुलेशन फाइव टू के अंतर्गत वो क्या करते हैं, शर्तों के अधीन वो गोद ले सकते हैं। कौन-कौन से शर्तें हैं? विवाहित जोड़ों को दोनों पति पत्नी की सहमति की आवश्यकता होती है। जो बच्चे जिनके बच्चे नहीं हैं उनको रेगुलेशन फाइव टू के तहत कुछ शर्तें फॉलो की जानी चाहिए। यहाँ पे कहा गया है कि गोद लेने के लिए भी कुछ शर्तें होती हैं, जिस शर्तों में पहला शर्त यह है कि जो जोड़ी विवाहित है, जो कपल है, उसमें दोनों की सहमति होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ये यहाँ कहा जा रहा है। अकेली महिला किसी भी लिंग के बच्चे को गोद ले सकती है, अगर वो अकेली है यानी उनके हस्बैंड नहीं है तो वो किसी भी लिंग के, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, दोनों में से किसी को भी गोद ले सकती है। लेकिन अगर अकेला पुरुष है तो किसी लड़की को गोद नहीं लेगा, ये भी साफ कहा जा रहा है। देखिए तीन शर्तें हैं यहाँ पे जो रेगुलेशंस फाइव टू के अंतर्गत जो पेरेंट्स है जो गोद लेना चाहते हैं उनके ऊपर एप्लीकेबल होता है। पहला यह है कि अगर कोई मैरिड कपल है उसमें अगर वो गोद लेना चाहते हैं तो दोनों की सहमति होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। अगर दोनों में से एक की भी ना होगी तो वो गोद नहीं ले सकते। दूसरा चीज़ क्या है कि अगर वो सिंगल फीमेल है, ठीक है, अगर वो गोद लेना चाहती है तो वो किसी भी जेंडर के बच्चे को गोद ले सकती है। और तीसरा, अगर वो सिंगल मेल है, अगर वो गोद लेना चाहते हैं तो वो गर्ल चाइल्ड को अडॉप्ट नहीं कर सकते, ये भी यहाँ पे कहा जा रहा है, ठीक है। तो ये तीन शर्तों को फॉलो करना पड़ेगा रेगुलेशन फाइव टू के तहत, तभी हाई कोर्ट के द्वारा ये कहा जा रहा है कि वो गोद ले सकते हैं, ठीक है। अब रेगुलेशंस बाईस में क्या इशू किया गया था, जुवेनाइल जस्टिस। यहाँ पे जुवेनाइल जस्टिस के बारे में आप लोगों ने पॉलिटी में पढ़ा होगा। यहाँ पे ये साफ-साफ बताया जा रहा है कि किस तरह से हम बच्चों को प्रोटेक्ट कर सके, उसका केयर कर सके जे जे एक्ट 2015 के तहत, जुवेनाइल जस्टिस एक्ट 2015 के तहत। इसमें क्या हुआ था, देखिए 2015 में ये एक्ट आया था जिसमें बच्चों की केयर और प्रोटेक्शन से रिलेटेड ये एक्ट है और इसको संशोधन 2021 में किया गया था, ठीक है। ये 2015 का जो एक्ट है ये एक सेक्युलर एक्ट है, ठीक है, जिसको संसद से पास करके इसको पारित किया गया था। इसमें आप देख सकते हैं ये किससे संबंधित है कि आप किसी भी अनाथ को परित्यक्त आत्मसमर्पण करने वाले बच्चे को गोद लेने को नियंत्रित करता है। देख सकते हैं एक धर्मनिरपेक्ष अधिनियम है, यानी किसी भी धर्म, यहाँ पे बिना धर्म को देखे हुए आप किसी बच्चे को गोद ले सकते हैं। हिंदू दत्तक ग्रहण भरण पोषण अधिनियम 1956 के तहत यहाँ पे कहा जा रहा है हिंदू एडॉप्शन मेंटेनेंस एक्ट 1956, ये भी इनको राइट देता है कि आप अडॉप्ट कर सकते हैं भारत में। भारत में ये एक्ट की बात कही जा रही है। इसमें क्या कहा जा रहा है, इसमें सेंट्रल एडॉप्शन रिसोर्स अथॉरिटी की बात कही जा रही है, जो कि किसके अंडर में आता है, किस मिनिस्ट्री के अंदर में, ministry of women and child development, ठीक है। ये जो सी ए आर ए है, ठीक है, ये एक नोडल बॉडी है। नोडल बॉडी मतलब एक संवैधानिक बॉडी है जो मॉनिटर करता है, रेगुलेट करता है कंट्री के अंदर और इंटर कंट्री, दो देशों के बीच में किसी भी इंडियन चाइल्ड को अडॉप्ट करने को लेकर के, ठीक है। सेंट्रल एडॉप्शन रिसोर्सेज अथॉरिटी की बात कही जा रही है, ये इसको स्थापित करता है। इसमें कोई भी बेसिकली किसी को भी देश के अंदर या अंतर्देशीय गोद लेने की निगरानी और विनियम के लिए एक नोडल इनका है जो मॉनिटर करता है उन बच्चों को जो बेसिकली गोद लिया जा रहा है। कारा याद रख सकते हैं, ठीक है, तो याद रखिएगा उसी से रिलेटेड ये news है। यहाँ पे साफ कहा गया दिल्ली उच्च न्यायालय के द्वारा कि बच्चों को गोद लेने का अधिकार अनुच्छेद 21 के तहत मौलिक अधिकार नहीं है। ये सब अधिनियम के तहत आते हैं, रेगुलेशंस के अंतर्गत आते हैं ये सारे सब्जेक्ट्स। अब यहाँ पे आर्टिकल 142 की बात की जाए, ये भी बहुत ज़्यादा आज के डेट में news बना हुआ है। क्यों? चंडीगढ़ मेयर का जो इलेक्शन हुआ था उसके तहत यहाँ पे आर्टिकल 142 का यूज़ किया गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। आर्टिकल 142 क्या करता है, सुप्रीम कोर्ट को एक एक्स्ट्रा पावर प्रोवाइड करता है, ठीक है, एक राइट देता है ताकि जो बहुत टाइम से पेंडिंग केसेस है उस पर वो कंप्लीट जस्टिस प्रोवाइड कर सके, उसको और डिले ना कर सके किसी भी कारणवश, उसको एक कंप्लीट जजमेंट उसके ऊपर दे सकें। तो 142 का उपयोग करके सुप्रीम कोर्ट के द्वारा चंडीगढ़ के मेयर चुनाव को यहाँ पे रद्द कर दिया गया है। और यहाँ पे देख सकते हैं किसी भी मामले या मामले में पूर्ण न्याय करने के लिए डिक्री या आदेश पारित करने के लिए ये सुप्रीम कोर्ट को क्या करता है, सशक्त बनाता है, सशक्त बनाता है। और ऐसी ऑर्डर या डिग्री जो है वो पूरे भारतवर्ष में लागू होती है इस तरह से, ताकि कोई भी कानून जो है पार्लियामेंट के द्वारा जो पारित किया गया है उस पर ये डिसीजन ले सके। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट या ऐसा प्रावधान होने तक राष्ट्रपति के आदेश के द्वारा यहाँ पे आप देख सकते हैं, यानी जो संसद द्वारा बनाए गए किसी भी कानून द्वारा निर्धारित किया जा सकता है उसे भारत में उस तरीके से लागू किया जा सकता है। ठीक है, ऐसे प्रावधान होने तक राष्ट्रपति के आदेश के द्वारा भी यहाँ पे उसको सुनवाई की जा सकती है। इसके अलावा ऐसे कानून के अधीन सुप्रीम कोर्ट के पास किसी भी व्यक्ति की उपस्थिति, किसी दस्तावेज की खोज या उत्पादन, स्वयं की किसी भी अवमानना की जांच या सजा सुनिश्चित करने के लिए कोई भी आदेश देने की शक्ति होती है। ठीक है, तो उसी को लेकर के ये news है, याद रखिएगा। सुप्रीम कोर्ट यहाँ पे 142 पावर का यूज़ करता है, आर्टिकल 142। चंडीगढ़ मेयर, चलिए मुझे बताइएगा चंडीगढ़ के मेयर के इलेक्शन में अभी किसके द्वारा यहाँ पे बेसिकली चंडीगढ़ के मेयर के इलेक्शन, हम लोगों ने इस news को कवर किया है आ, सुबह वाले क्लास में, करंट अफेयर वाले क्लास में। मुझे ये बताइएगा चंडीगढ़ मेयर इलेक्शन में अभी कौन जीते हैं। ठीक है, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा किसको विजेता घोषित किया गया है, किनको मेयर बनाया गया, ये मुझे बताइएगा। और वो क्या काम आज के डेट में क्या काम करते थे और आज के डेट में मेयर जो बने हैं तो वो बेसिकली कौन है, उनका नाम बताइएगा। कल ही हम लोगों ने इसके बारे में बताया, पढ़ा है। यहाँ पे बेसिकली जो रिटर्निंग ऑफिसर थे उनके द्वारा आठ वोटों की, छत्तीस में से आठ वोटों की घपला की गई थी, उसको रद्द करार दिया गया था, जबकि वो इनके फेवर में था। इनके फेवर में <laughs> जिसका क्वेश्चन मैंने पूछा है, तो उसको वैलिड करार दिया गया है और वैलिड करार दिया गया है तो ऑब्वियस सी बात है वो अब चंडीगढ़ के मेयर के चुनाव में जीत गए हैं। उनको यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट के द्वारा सीधा यहाँ पे जिताया गया, विजयी घोषित किया गया। वो बेसिकली आम आदमी पार्टी से बिलोंग करते हैं। चलिए बताइएगा मुझे कौन है वो। अगला जो news है समक्का सरक्का फेस्टिवल को लेकर के, यहाँ पे पीएम के द्वारा यहाँ पे समक्का सरक्का फेस्टिवल यहाँ पे इसको ग्रीट किया गया है, शुभकामनाएं दी गई है। और इस त्यौहार की अगर हम लोग बात करें तो ये त्यौहार कहाँ पे मनाया जाता है, तो ये त्यौहार तेलंगाना में मनाया जाता है। कहाँ पे? इसको मेदाराम जतारा भी कहा जाता है। और ये बाइनियल ट्राइबल फेस्टिवल है, ट्राइबल त्यौहार है और सबसे बड़ा फेस्टिवल आप देख सकते हैं इसको यहाँ पे तेलंगाना में बेसिकली इसको मनाया जाता है, जनजातीय त्यौहार है। और ये किसके द्वारा मनाया जाता है? कोया ट्राइब के द्वारा, जो कि तेलंगाना के दूसरी सबसे बड़ी जनजातीय आदिवासी समुदाय है। ठीक है, देख सकते हैं। तो यहाँ पे कोया जनजाति के द्वारा जो कि दूसरा सबसे बड़ा आदिवासी समुदाय है, उसको यहाँ पे सेलिब्रेट किया जाता है। मेदाराम जतारा के नाम से भी जाना जाता है इसको। द्विवार्षिक, दो वर्ष में एक बार इसको मनाया जाता है और इसी को लेकर के यहाँ पे ये news है।
कुंभ मेले के बाद एशिया का सबसे बड़ा आदिवासी मेला और भारत का दूसरा सबसे बड़ा मेला ये है, देख सकते हैं। एशिया की सबसे बड़ी मेला है कुंभ मेला और दूसरा सबसे बड़ा मेला आपको देखने को मिलेगा ये है समक्का सरक्का फेस्टिवल, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये त्योहार में जो बताया जाता है कि अन्यायपूर्ण कानून के खिलाफ शासक शासकों के साथ एक माँ और बेटी समक्का और सरल सरलमा की लड़ाई को याद दिलाता है। तो ये बेसिकली जो एक ये बेसिकली जो दर्शाता है, दर्शाता क्या है कि एक फाइट, एक माँ और बेटे की फाइट, एक समक्का और सरलमा के बीच की फाइट, जो कि जो कि रूलर के अगेंस्ट में जो अनजस्टिस लॉ होता है, जो अवैध कानून होता है, उसके खिलाफ समक्का सरलमा का जो फाइट है उसको ये क्या करता है, याद दिलाता है, ये ध्यान रख सकते हैं। अन्यायपूर्ण कानून के खिलाफ शासक शासकों के साथ एक माँ और बेटी समक्का सरलम्मा की लड़ाई को ये याद दिलाता है। आदिवासी जमपन्ना वागु के लाल पानी में पवित्र डुबकी लगाते हैं। तो यहाँ पे गोदावरी नदी है, गोदावरी नदी में यहाँ पे डुबकी लगाई जाती है लाल वाटर में। जंपना वागु, जंपना वागु क्या है, एक ट्रिब्यूटरी है, सहायक नदी है गोदावरी की, ये ध्यान रख सकते हैं। वहीं पे यहाँ डुबकी लगाई जाती है जंपना वागु, ठीक है, लाल पानी में पवित्र डुबकी यहाँ पे लगाते हैं आदिवासी लोग। तो याद है, उसी से रखिएगा समक सम्मक्का सरक्का महोत्सव, यह ध्यान रख सकते हैं, उसी से रिलेटेड news. अगला यहाँ पे आप देख सकते हैं यूनिसेफ यहाँ पे सपोर्ट किया है किसको, सर्वे सर्वे को, जो किससे संबंधित है, वुमेन से संबंधित है, जो लेबर फोर्स और नॉन ट्रेडिशनल जॉब बेसिकली करती हैं, उनको यहाँ पे सपोर्ट दिया गया है। इस सर्वे के तहत जो यू रिपोर्ट जारी किया गया है उसमें यूनिसेफ के द्वारा कम्युनिटी, यूनिसेफ की जो डिजिटल कम्युनिटी है, यहाँ पे युवाओं पहल की मदद से यू रिपोर्ट के माध्यम से प्रशासित किया गया है। यह सर्वेक्षण युवा लोगों के लिए यूनिसेफ के डिजिटल समुदाय को यहाँ पे दर्शाता है। यूनिसेफ द्वारा शुरू की गई युवा युवा व पहल युवाओं को आर्थिक अवसर प्रदान करने के लिए एक सार्वजनिक निजी युवा मंच है। देख सकते हैं युवा जो है एक पहल है जो कि किसके द्वारा स्टार्ट किया गया, यूनिसेफ के द्वारा। एक पब्लिक प्राइवेट यूथ प्लेटफॉर्म आप देख सकते हैं जो कि आर्थिक अवसर यहाँ पे प्रदान करते हैं जो जितने भी यूथ लोग हैं, यंग लोग हैं, उनके लिए। ये यूथ को टारगेट करता है जो 18 से 29 वर्ष के लोग हैं जो होते हैं, क्या कैसे इनको टारगेट करता है, सोशल मीडिया के माध्यम से, ठीक है। ये बेसिकली इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन को क्या डिफाइन करता है, जो नॉन ट्रेडिशनल जॉब्स में है उनको लेकर के खास करके, ताकि उनके लिए एक रोजगार इनके लिए निकाल सकें और एक तरह से उनको स्टैंडर्ड जॉब प्रोवाइड कर सकें, ठीक है। जैसे डिलीवरी नौकरियां हो गई, दुकानों में नौकरियां हो गई, ये सारे जो है ये सारी नौकरियां यहाँ पे प्रदान कर सकें, ठीक है। डिजिटल श्रम प्लेटफॉर्म पर प्रमुखता से इसको दिखाया जाता है। तो इसकी फीचर आप देख सकते हैं कहाँ पे दिखाया जाता है, डिजिटल लेबर प्लेटफॉर्म पे, ये ध्यान रख सकते हैं, ठीक है।
यहाँ पे इसके साथ साथ सर्वे में क्या क्या पाया गया है उसमें देखा गया है कि जितने भी यंग वुमेन हैं वो basically work from home prefer करती हैं या फिर वो सेफ फील करती हैं। युवा महिलाएं एक ही समय में काम और घर का प्रबंधन करने के लिए घर से काम करना पसंद करती है ताकि घर का भी काम वो कर सके और वो अच्छे से उसको मैनेज कर सके। ये युवाओं का ये रहता है, ठीक है। इसके साथ साथ इसके साथ साथ 52% उत्तरदाताओं द्वारा सूचना और योजनाओं तक पहुंच या परिवार से समर्थन को प्रमुख चालक माना जाता है। देख सकते हैं एक इन्फॉर्मेशन और स्कीम को ये एक्सेस कर सकता है और अपने फैमिली को सपोर्ट कर सकता है ताकि एक की ड्राइवर के रूप में यूज़ किया जा सके। 52% अपने रिस्पोंडेंट को, हाफ रिस्पोंडेंट जो है उनको कंसीडर किया जाता है नॉन ट्रेडिशनल जॉब जो कि अनसेफ होता है वुमेन के लिए, ठीक है। उसी को लेकर के बात की जा रही है। लगभग आधे उत्तरदाता गैर पारंपरिक नौकरियों को महिलाओं के लिए असुरक्षित मानते हैं, ठीक है। तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है इस सर्वे, थोड़ा सा ध्यान से समझिएगा। ये निष्कर्ष लिया गया, क्या क्या रिकमेंडेशन दिए गए हैं यूनिसेफ के तरफ से इस सर्वे में कि जो वर्क प्लेसेस होती हैं वो जेंडर सेंसिटिव पॉलिसीज़ होनी चाहिए, जहाँ पे फ्लेक्सिबल आवर्स होने चाहिए वर्क करने को लेकर के। जैसे वुमेंस को लेकर के बात कही जा रही है, उनको बहुत सारे फैसिलिटीज़ प्रोवाइड किया जा सके, जैसे जैसे मातृत्व अवकाश दिया जा सके, शिशु देखभाल सुविधाएं उनको दी जा सके, ठीक है। महिलाओं को गैर पारंपरिक नौकरियों में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए नीतियाँ बनाई जा सके, ठीक है। तो ये भी कहा जा रहा है पॉलिसीज़ यहाँ पे बनाई जा सके ताकि वुमेन को इनकरेज कर सके नॉन ट्रेडिशनल जॉब्स के लेकर के, एक तरह से वर्क फ्रॉम होम का गाइडलाइन को क्रिएट कर सके और प्रमोट कर सके फ्लेक्सिबल आवर में उनको काम करने के लिए, ठीक है। यहाँ पे कम्युनिटी बेस्ड मॉडल को भी इम्प्लीमेंट करने की बात कही जा रही है ताकि हम एक तरह से क्या कर सकें, महिलाओं का समर्थन करने के लिए व्यवहार परिवर्तन के लिए समुदाय आधारित मॉडल को लागू कर सकें, ठीक है। तो ये सारी सिफारिशें इस सर्विस में, इस इस, इस सर्वे में बताई जा रही है। यूनिसेफ के तरफ से इसको सपोर्ट किया गया। श्रम बल और गैर पारंपरिक नौकरियों में युवा महिलाओं की भागीदारी को प्रभावित करने वाले क्या-क्या कारक हैं उसको यहाँ पे जारी किया गया इस सर्वे के माध्यम से, ताकि उनको एक तरह से कामकाजी घंटे मिल सके, फ्लेक्सिबल आवर मिल सके, घर भी वो संभालती हैं, मातृत्व अवकाश दिया जा सके, शिशु के देखभाल के लिए भी सुविधाएं उनको प्रदान की जा सके, जो गैर पारंपरिक नौकरियों में भी उनको भाग लेने के लिए इनकरेज किया जा सके। तो ये सारी चीज़ें जो है वो बेसिकली इस मॉडल के तहत एक तरह से work model, flexible work model के तहत उनको प्रोवाइड किया जाना चाहिए। वर्क फ्रॉम होम गाइडलाइंस भी उनके लिए क्रिएट किया जाना चाहिए ताकि ऑब्वियस सी बात है वो अपने चाइल्ड केयर फैसिलिटीज़ को भी देख सके, ठीक है, और घर में भी जो चीज़ें हैं उसको भी मैनेज कर सके, ठीक है।
तो एक तरह से वुमेन को सपोर्ट करने के लिए ये सारी चीज़ें जो है वो सर्वे के तहत सब बताई जा रही है, ये ध्यान रख सकते हैं। अब यूनिसेफ क्या है? यूनिसेफ आप देख सकते हैं यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रंस फंड है बेसिकली। ये इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यूयॉर्क है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1946 में, ठीक है। 1946 में संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय बाल आपातकालीन कोष के रूप में इसको स्थापित किया गया था। उन्नीस सौ तिरपन की अगर हम लोग बात करें तो उन्नीस सौ तिरपन में ये एक परमानेंट पार्ट हो गया था किसका? यूनाइटेड नेशन का। और इसका नाम बाद में चेंज करके क्या रख दिया गया था? यूनाइटेड नेशन चिल्ड्रंस फंड, ठीक है। उन्नीस सौ कब इसको चेंज किया गया था? उन्नीस सौ तिरपन में। इसमें कहा, इसमें कितने कंट्री कवर होते हैं? तो एक सौ नब्बे, नब्बे देश, यहाँ पे एक सौ नब्बे से अधिक देशों और क्षेत्रों में ये काम करता है। प्रत्येक बच्चों के अधिकारों की रक्षा करना इसका काम है। इसके द्वारा जो प्रमुख रिपोर्ट जो जारी किया जाता है, state of the work children, ये जारी किया जाता है। और बेसिकली राइट्स डिनाइड, ये ध्यान रख सकते हैं। तो ये यूनिसेफ से रिलेटेड पॉइंट्स है, तो इसको ध्यान से समझिए। कहीं पे भी अगर आप यूनिसेफ के बारे में लिख रहे हैं तो ये भी पॉइंट्स उसमें ऐड कर दीजिएगा, तो एक तरह से क्या हो जाएगा, एक तरह से उस आंसर्स को चार चांद लगा देगा, ठीक है। तो उन्नीस सौ छियालीस में संयुक्त राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय बाल आपातकालीन कोष के रूप में इसको स्थापित किया गया था। उन्नीस सौ तिरपन में इसका नाम बदल गया, बदल दिया गया था और संयुक्त राष्ट्र का ये परमानेंट अंग बन गया था। इसका नाम इसको बदल के संयुक्त राष्ट्र बाल कोष कर दिया गया था, ठीक है। एक सौ नब्बे से अधिक देशों में ये वर्क करता है बच्चों के अधिकारों की रक्षा के लिए। अगला news यहाँ पे आप देख सकते हैं, सूरज कुंड इंटरनेशनल क्राफ्ट्स फेयर आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। ये फेयर जो है कहाँ पे? स्टैचू ऑफ यूनिटी में लगा है, जो कि साधु बेट आइलैंड में गुजरात में देखने को मिलेगा, जो एक सौ बिरासी मीटर टॉल जो स्टैचू ऑफ यूनिटी है वहीं पे ये मेला आप देख सकते हैं। ये एक तरह से क्या है, पर्यटकों के लिए आकर्षण का केंद्र बना हुआ है, ठीक है। सैंतीसवां, याद रखिएगा, सैंतीसवां सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेला यहाँ पे कहा जा रहा है, इंटरनेशनल शिल्प मेला की बात की जा रही है, जो गुजरात के साधु बेट द्वीप पर स्थित स्टैचू ऑफ यूनिटी के एक सौ बिरासी मीटर ऊंची प्रतिकृत पर्यटकों के लिए आकर्षण का केंद्र बना हुआ है। ध्यान समझ सकते हैं। यहाँ पे कौन सी नदी है, चलिए मुझे बताइएगा, यहाँ पे कौन सी नदी होकर के गुजरती है, देखते कितने लोग बता पाते हैं, ठीक है, बताइएगा। और ये बेसिकली वेस्टर्न फ्लोइंग रिवर कहा जाता है इसको, western flowing river, western flowing river मतलब ये पश्चिम के दिशा में ये नदी बहती है, ये मतलब अरब सागर में जाकर के मिलती है। बताइएगा कौन सी नदी है, क्या क्या मुख्य बिंदु है इस मेले को लेकर के। तो ये स्टैचू ऑफ यूनिटी जो है पहले किसके द्वारा इसको क्राफ्ट किया गया था, बनाया गया था, तो राम वी सुतार, याद रखिएगा राम वी सुतार। चलिए एक और क्वेश्चन मुझे ध्यान आ रहा है, अभी संसद को एक्सटेंड किया गया, वो उसके आर्किटेक्ट कौन है बताइए, तो ये भी हम लोगों ने डिस्कस किया। संसद को अभी एक्सटेंड किया गया है तो संसद का न्यू न्यू संसद आपको देखने को मिलेगा, तो उसको उसको इसके आर्किटेक्ट कौन है देखते कितने लोग बता पाते हैं, ठीक है। कमेंट सेक्शन में मुझे आंसर बताइएगा। तो राम वी सुतार द्वारा इसको निर्मित किया गया दो हज़ार अठारह में जनता के लिए अनावरण के लिए इसको कब ओपन किया गया था, तो दो हज़ार अठारह में टूरिस्ट अट्रैक्शन को टूरिस्ट डेस्टिनेशन बनाया गया था।
स्टैचू ऑफ यूनिटी को टूरिस्ट के लिए, नॉर्मल पब्लिक के लिए इसको ओपन किया गया था। और ये एक तरह से किसका स्कल्पचर यहाँ देख सकते हैं, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल का यहाँ पे आप देख सकते हैं स्टैचू आप यहाँ पे चित्रित किया गया है। पर्यटक गुजरात के प्रमुख पर्यटक गांव के रूप में प्रशंसित धोर्डो के स्थलों की ओर भी आकर्षित हुए। तो यहाँ पे बेसिकली जो स्टॉल्स हैं ढोरडो गांव का, यहाँ ढोरडो गांव में ही देखने को मिलेगा। यहाँ पे इस स्टॉल्स को लेकर के भी काफ़ी टूरिस्ट जो है वो प्रभावित हुए हैं। टूरिस्ट विलेज के नाम से भी जाना जाता है गुजरात के ये एरिया को। इस मेले में जो भी विजिटर आते हैं वो यहाँ के मोमेंट से बहुत ज़्यादा लुभावनित होते हैं और यहाँ पे गरबा डांस भी दे उनको पसंद आता है, जो यहाँ पे गरबा नृत्य के क्षणों को इन्होंने ये लोग कैप्चर भी करते हैं और इंजॉय भी करते हैं। गुजरात के जीवन संस्कृति को ये क्या करता है, उजागर करता है। एक तरह से गुजरात के कल्चर्स को यहाँ पे हाईलाइट करता है, दर्शाता है टूरिस्ट लोगों को, जो दुनिया भर से टूरिस्ट जो यहाँ पे स्टैचू ऑफ यूनिटी को देखने आ रहे हैं, यहाँ के गांव को, यहाँ के राज्य के जो जो कल्चर है उन सभी कल्चर्स को यहाँ पे इनके द्वारा कैप्चर किया जाता है और एक तरह से उनके कल्चर्स को यहाँ पे दिखाया जाता है, अच्छा से समझाया जाता है और उनको पसंद भी आता है यहाँ के कल्चर, जो भी यहाँ पे कल्चर्स उस समय जब वो विजिट करते हैं तो उस समय उनके कल्चर्स को जो जो चीज़ें देखते हैं यहाँ के, तो उनसे बहुत लुभावनित भी होते हैं। तो और अगर हम लोग बात करें तो यूनेस्को के द्वारा, यूनेस्को के द्वारा यहाँ पे इसको रिकॉग्नाइज किया गया है, ठीक है। यूनेस्को, यूनेस्को क्या है, United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation, संयुक्त राष्ट्र शैक्षणिक, वैज्ञानिक और सांस्कृतिक संगठन द्वारा गरबा को एक महत्वपूर्ण सांस्कृतिक प्रतीक के रूप में मान्यता देना गुजरात की विरासत में इसके महत्व को क्या करता है, रेखांकित करता है। तो अभी इसको इस गरबा को क्या किया गया है, एक, एक यहाँ पर कल्चरल सिंबल के रूप में हाईलाइट किया गया, रिकॉग्नाइज किया गया और एक तरह से ये बहुत गर्व की बात है गुजरात के धरोहर की। ये क्या करता है, बताता है कि गरबा रोल जो है वो किस तरह से सोशल इंक्लूजन और यूनिटी को क्या करता है, मजबूत करता है और नाइन डे नवरात्रि फेस्टिवल को भी ये बहुत अच्छे से दर्शाता है, क्योंकि नवरात्रि महोत्सव उत्सव के दौरान ही इसकी गरबा की जो भूमिका होती है उस पर जोर दिया जाता है। एकता और बढ़ावा को गरबा के माध्यम से बहुत बढ़ावा दिया जाता है और इसको खास करके गरबा को नौ दिवसीय नवरात्रि में इसको मनाया जाता है, डांस किया किया जाता है। गरबा एक डांस फॉर्म है गुजरात का और इसी को लेकर के एक सम्मानित रूप से इसको एक प्रतीक के रूप में, सांस्कृतिक प्रतीक के रूप में मान्यता दी गई है यूनेस्को की तरफ से। एक तरह से गुजरात की विरासत के लिए बहुत बड़ा महत्वपूर्ण रेखांकित काम है, ये ध्यान रख सकते हैं, ठीक है।
अब यहाँ पे ढोरडो गांव के बारे में कहा जा रहा है, जो स्टैचू ऑफ यूनिटी है वो कहाँ पे है, ढोर गुजरात के ढोरडो गांव, जो कि बेस्ट टूरिज्म विलेज यहाँ पे माना जाता है। ढोरडो जो है बहुत ही धरोहर टाइटल है जो टूरिज्म विलेज को लेकर के unite United Nation World Tourism Organization के द्वारा इसको बेस्ट टूरिज्म विलेज का दर्जा यहाँ पे दिया गया, सम्मानित किया गया। उज्बेकिस्तान के समरकंद में, यहाँ पे उज्बेकिस्तान के समरकंद में यूएनडब्ल्यूटीओ के द्वारा इस यूएनटीओ के द्वारा ये जो बेस्ट टाइटल का अवार्ड जो है बेस्ट टूरिज्म विलेज 2023 का पुरस्कार समारोह में डोरडो को यह खिताब मिला है। ध्यान समझ सकते हैं, डोरडो जो है सर्वश्रेष्ठ पर्यटन गांव के रूप में इसको अवार्ड दिया गया है यूएनडब्ल्यूटीओ के द्वारा उज्बेकिस्तान के समरकंद में। यह गांव अपनी समृद्ध सांस्कृतिक विरासत, हस्तशिल्प, प्रसिद्ध रण उत्सव के कारण एक लोकप्रिय पर्यटन स्थल भी बना हुआ है। ठीक है, एक टूरिस्ट डेस्टिनेशन बना हुआ है, ये ध्यान रख सकते हैं। फेमस रन उत्सव भी आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। हाँ, जो हस्त कल्चर हेरिटेज है ये भी आप देख सकते हैं। टाइटल यहाँ पे दिया गया है यूएनडब्ल्यूटीओ के द्वारा बेस्ट टूरिज्म विलेज, जो कि बहुत महत्वपूर्ण टाइटल है इस गांव के लिए, जो कि बहुत सारे क्राइटेरिया को फुलफिल करता है। सबसे पहला चीज़ यहाँ पे टूरिज्म बहुत लगातार सतत लेवल पे यहाँ पे आ रहे हैं, विजिट कर रहे हैं, यहाँ के जो लोकल कल्चर्स है उसको देख रहे हैं, धरोहर को एक तरह से विरासत को संरक्षित कर रहे हैं। पर्यटकों के लिए एक सुरक्षित और स्वागत योग्य वाता, वाता, वातावरण भी यहाँ पे प्रदान किया जाता है और आगंतुकों को अद्वितीय अनुभव भी यहाँ पे प्रदान करना शामिल है। तो एक तरह से देख सकते हैं हर तरह से यहाँ के जो भी पर्यटक यहाँ आते हैं तो यहाँ के लोगों के द्वारा उनका स्वागत किया जाता है, उनको सुरक्षित सुरक्षित फील कराया जाता है और एक तरह से स्थायी पर्यटनों को बढ़ावा दिया जाता है, उनका वेलकम किया जाता है, यहाँ के संस्कृति के माध्यम से उनको संरक्षित किया जाता है और उनको एक तरह से लुभान्वित भी करता है। ठीक है, इसके अतिरिक्त गांव में एक अच्छी तरह से विकसित पर्यटन बुनियादी ढांचा होनी चाहिए, ये भी यहाँ पे बताया जा रहा है कि एक वेल डेवलप्ड टूरिज्म इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए जो कि एक तरह से क्या करे, डेमोन्स्ट्रेट कर सके टूरिज्म प्रैक्टिस को वहाँ पे दिखाने के लिए। ठीक है, याद रखिएगा गुजरात के डोरडो गांव को बेस्ट टूरिज्म विलेज का दर्जा दिया गया यूएनडब्ल्यूटीओ के द्वारा समरकंद उज्बेकिस्तान में 2023 में। ठीक है, तो उसी से रिलेटेड ये news है। अब स्टैच्यू ऑफ यूनिटी की अगर हम लोग बात करें तो ये एक सौ बिरासी मीटर टॉल ये स्टैचू आप देख सकते हैं, जो कि चाइना का जो स्प्रिंग टेम्पल बुद्धा स्टैचू उससे 23 मीटर ये लंबा है, टॉल है। और अगर हम लोग बात करें स्टैचू ऑफ लिबर्टी की तो उससे 93 मीटर ये ऊंचा है। देख सकते हैं लगभग डबल दोगुना है ये आपको देखने को मिलेगा स्टैचू ऑफ यूनिटी। जनवरी 2020 में इसे शंघाई सहयोग संगठन के आठ अजूबों में जोड़ा गया। बहुत बड़ी बात है, देख सकते हैं एट वंडर्स में शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, एससीओ के द्वारा इसको आठवां वंडर के रूप में इसको नामित किया गया। कब? जनवरी 2020 में। तो एक बहुत ही गर्व की बात है भारत के लिए, देख सकते हैं आठवां अजूबा के रूप में इसको यहाँ पे एससीओ के द्वारा यहाँ पे आठवां अजूबा में इसको जोड़ा गया है। ठीक है, तो याद रखिएगा सैंतीसवां सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेला जो है वो डोरडो गांव में मनाया जा रहा है, ध्यान रख सकते हैं।
अगला जो है news झारखंड से रिलेटेड है। अभी आप देख सकते हैं झारखंड के जो रिसेंट में नए सीएम के रूप में चंपई सोरेन यहाँ पे बने हैं, इनके द्वारा रूरल बस स्कीम यहाँ पे निकाला गया। चलिए अभी पहला स्टेप जो लिया गया था वो मुझे बताइएगा। झारखंड का के चंपई सोरेन के द्वारा बहुत बड़ा स्टेप लिया गया था, कौन सा स्टेप था बताइए मुझे, जिसमें तीस हज़ार रुपये पहला किस्त दिया गया था यहाँ के नागरिकों को। किस चीज़ को लेकर के इसकी <laughs> इसमें दिया गया था, पढ़ाया है आप लोगों को, देखते हैं कितने लोग बता पाते हैं। तो झारखंड के मुख्यमंत्री के द्वारा चंपई सोरेन जो है उन्होंने झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेतृत्व में एक कोलिजन गवर्नमेंट के माध्यम से, गठबंधन सरकार की महत्वाकांक्षियों के माध्यम से बस सेवाओं की सुविधा के लिए झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेतृत्व वाली गठबंधन सरकार की महत्वाकांक्षी मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना, एक ग्रामीण परिवहन योजना की शुरुआत की है। देख सकते हैं मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना एम एम जी जी वाई, जो कि एक रूरल ट्रांसपोर्ट स्कीम है, इसको यहाँ पे, इस बस सर्विस को यहाँ पे हरी झंडी दिखाई गई है, ये शुरुआत की गई है चंपई सोरेन के द्वारा। झारखंड मुक्ति मोर्चा के नेतृत्व में जो ये गठबंधन की सरकार चल रही है, कोलिशन गवर्नमेंट का जो एम्बिशन है मुख्यमंत्री ग्राम गाड़ी योजना, उसको यहाँ पे शुरुआत किया गया, लॉन्च किया गया। यहाँ पे की पॉइंट्स क्या क्या है, इसमें पहली पॉइंट्स ये है ताकि जितने भी निचले स्तर पे जो थ्री फोर टावर के, थ्री फोर टायर के जो जगह है, जैसे ब्लॉक्स हो गए, नगर पालिका हो गई, पंचायत हो गए, उनको ये जोड़ने का काम करता है। रिमोट विलेजेस में जो जो लोग रह रहे हैं उनको अच्छे से ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी यहाँ पे प्रोवाइड करने को लेकर के सुनिश्चित किया जा सके ताकि दूर दराज के गांव के निवासियों को सुविधाजनक परिवहन प्रणाली तक पहुँचाया जा सके। ठीक है, माध्यम के माध्यम से यह प्राथमिक उद्देश्य क्या है, ब्लॉकों, उपखंडों और जिला मुख्यालयों के बीच कनेक्टिविटी स्थापित करना है ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि दूर दराज के गांव के निवासियों को सुविधाजनक परिवहन प्रणाली तक पहुंचाया जा सके। ग्रामीण क्षेत्र में लगभग पंद्रह हज़ार किलोमीटर सड़कें बनाई जा रही हैं। देख सकते हैं एक और यहाँ पे आप देख सकते हैं पंद्रह हज़ार किलोमीटर यहाँ पे रोड्स कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है रूरल एरियाज में, जहाँ पे सीनियर सिटीजन जो है, स्कूल एंड कॉलेज स्टूडेंट जो है और जो फिजिकली चैलेंज लोग हैं वो यहाँ पे जो बेसिकली एच आई वी ग्रसित लोग हैं या वीडो लोग हैं, झारखंड मूवमेंट में जो कार्यकर्ता है, ये सभी लोग फ्री ट्रैवल कर सकें इस बस के माध्यम से, ये ध्यान रख सकते हैं। यहाँ पे ये भी फैसिलिटी उनको प्रोवाइड किया जा रहा है। पहला चरण जो है इस सिस्टम का, उसमें सरकार की तरफ से डिसाइड किया गया कि ढाई सौ व्हीकल्स यहाँ पे लॉन्च किया जाएगा और इसकी जो परमिट होगी, ठीक है, यहाँ पे ऑपरेटर को आकर्षित करने के लिए परमिट, पंजीकरण, फिटनेस शुल्क भी घटाकर एक रुपये कर दिया गया। देख सकते हैं। तो ये सारे एक नए स्टेप्स हैं जो कि यहाँ पे झारखंड सरकार के द्वारा यहाँ पे लिया जा रहा है। परमिट, रजिस्ट्रेशन, फिटनेस फीस जो है उसको भी कम कर दिया गया एक रुपये तक, ताकि ऑपरेटर्स को हम क्या कर सकें और अट्रैक्ट कर सकें।
ठीक है, तो उसी से रिलेटेड है, ये ध्यान रख सकते हैं, झारखंड ग्रामीण बस योजना। अब यहाँ पे सीएम के द्वारा क्या कहा जा रहा है, चौबीस हज़ार जो बेनिफिशरीज हैं जो रांची, गुमला, लोहरदगा से जो बेसिकली ट्रैवल करते हैं, उनको यहाँ पे अप्रूवल लेटर दिया गया अबुआ आवास योजना को लेकर के। रांची, गुमला, लोहरदगा के चौबीस हज़ार से अधिक लाभार्थियों को अबुआ आवास योजना की स्वीकृति यहाँ पे पत्र दी गई है, देख सकते हैं। चलिए कहीं ना कहीं उस news से रिलेटेड क्वेश्चंस तो हैं, ठीक है। लाभार्थियों के बैंक खातों में प्रथम किस्त के रूप में बहत्तर दशमलव तीन पाँच करोड़ रुपए धनराशि यहाँ पे ट्रांसफर किए गए। तीन माह बाद यह योजना के तहत नौ लाख आवास यहाँ पे आवंटित किए जाएंगे, देख सकते हैं। अबुआ आवास योजना भी रिसेंट में लॉन्च किया गया। ये योजना जो है केंद्र सरकार के प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत आता है और तीन महीने बाद यहाँ पे नौ लाख घर जो है वो पे अलॉट कर दिए जाएंगे इस इस स्कीम के माध्यम से, ये ध्यान रख सकते हैं। टोटल कितना रुपए ट्रांसफर किया गया, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर से बहत्तर दशमलव तीन पाँच लाख करोड़ रुपए। पहला इंस्टॉलमेंट जो है वो सीधे बैंक अकाउंट के जो लाभार्थी हैं उनको यहाँ पे प्रदान किया गया, ठीक है, देख सकते हैं, उसी से रिलेटेड news है। अगर मुख्यमंत्री ग्रामीण गाड़ी योजना की बात करें, उसी ग्रामीण गाड़ी योजना इसकी शुरुआत यहाँ पे 2023 को की गई थी। यहाँ पे लक्ष्य क्या था कि ट्रांसपोर्ट फैसिलिटीज़ हम प्रोवाइड कर सके उन लोगों को जो बेसिकली ग्रामीण शहर में रहते हैं, ताकि उनमें कनेक्टिविटी प्रदान की जा सके, आसानी से एक जगह से दूसरी जगह वो जा सके। ये सुविधा यहाँ पे ये प्रदान करता है झारखंड सरकार द्वारा 2023 में इसको ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों को आसान परिवहन सुविधाएं प्रदान करने के लिए इसकी शुरुआत की गई थी। यह योजना उन क्षेत्रों में वाहनों को संचालन करेगी जहां लोगों को मुख्य सड़क या निकटतम शहर तक पहुंचने के लिए कई किलोमीटर तक पैदल चलना पड़ता है। तो ये सभी जगह लागू नहीं होगा, ये उन गांव में लागू होगा जहां पे लोगों को बहुत चलना पड़ता है मेन रोड तक पहुंचने के लिए या नियर बाई जो गांव है वहां जाने के लिए। तो ये हाँ, ये स्कीम जो है वो उस व्हीकल को वहाँ पे ऑपरेट करेगा। इससे किस फ़ायदा किसको होगा, किसान को होगा, जो लेबर होते हैं उनको होगा, मजदूर, छात्र, मरीज और अन्य ग्रामीण नागरिकों को यहाँ पे लाभ होगा, जिसमें परिवहन परिकल्पनों की कमी के कारण आने जाने की कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है, ठीक है। तो उसी से रिलेटेड ये news है, ठीक है। अबुआ आवास योजना की बात करें, अबुआ आवास योजना की बात करें तो ये यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पे प्रोवाइड किया जाता है हाउसिंग, जो ज़रूरतमंद लोग होते हैं ताकि उनको खुद से फंड प्रोवाइड किया जा सके। पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए यहाँ पे बेसिकली खर्च किया गया, अगले, खर्च किया जाएगा अगले दो साल तक। तीन रूम का घर यहाँ पे इनको प्रोवाइड किया जाएगा, जो गरीब लोग हैं, जो वंचित लोग हैं, जो लेबर क्लास लोग हैं, ट्राइबल लोग हैं, बैकवर्ड लोग हैं, दलित लोग हैं, ये ध्यान रख सकते हैं। तो इनको ये मकान दिया जाएगा अब वो आवास योजना के तहत, ठीक है। यहाँ पे अगले दो वर्षों में पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए यहाँ पे अधिक खर्च करके ये स्वयं के कोष से ज़रूरतमंद लोगों को ये आवास जो है सरकार के द्वारा प्रदान की जाएगी, ठीक है।
तो ये था पूरा आज का importantnewsanalysis. I hope आपको सारे news बहुत अच्छे से कवर हुए होंगे। इसको एक बार रिवाइज कर लीजिएगा। जो लोग Telegram से कनेक्टेड नहीं है वो ज्वाइन हो जाइए, वहीं पे आपको सारे पीडीएफ्स प्रोवाइड किए जाएंगे। डिटेल डिस्क्रिप्शन में आपको बेसिकली Telegram का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे क्लिक करके ज्वाइन कर जाइएगा और इसको अच्छे से कवर करते हुए चलिए। आंसर राइटिंग के क्वेश्चंस आपको डेली बेसिस पे दिए जा रहे हैं Telegram पे ही, वहाँ पे ज्वाइन करके डेली बेसिस पे जो क्वेश्चंस है उसके आंसर्स लिखना स्टार्ट कीजिए। थोड़ा सा प्रैक्टिस कीजिए जो pcs लेवल की तैयारी कर रहे हैं खास करके, क्योंकि आंसर राइटिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको फ्रेम करना आना चा-, आ, आना चाहिए किस तरह से आपको आंसर्स लिखा जाता है, तो वो आपको तब आएगा जब आप अच्छे से लिखना स्टार्ट करेंगे और काफ़ी दिनों तक लिखते रहेंगे, ठीक है। तो इसको स्टार्ट कीजिए। बाकी आर्टिकल्स का सीरीज चल रहा है शाम में 4 बजे, तो उसको भी ज्वाइन करते हुए चलिएगा, उसको भी देखिए। सभी लोग, बहुत कम लोग उसको देख रहे हैं, एक तरह से पॉलिटी का भी रिवीजन आपका होता हुआ चलेगा। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।